जैसा कि बोला जाता है वर्काउट करने के बाद हमारी बोड़ी को प्रोटीन की जुरूरत पड़ती है एक ऐसे प्रोटीन की जोकि हमारी बोड़ी में जल्दी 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 जाए और जल्दी जल्दी से हमारी मसल्स की रिकवरी कर सके क्योंकि हमारी मसल्स वर्काउट के लेकिन अब मैं आपको एक ऐसी चीज बताने वाला हूँ जिससे ना तो आपको प्रोटीन सप्लिमेंट लेने की जूर्थ पड़ेगी और उसके अंदर जो प्रोटीन होगा वो अधिक मातरा में होगा और पचेगा भी जल्दी बस उसको खाने में थोड़ा सा समय लगता है द देखो बिल्कुल छोटे साइज का और फिर आपको लेनी है मूंग दाल आपको इनको बिगो देना है दोनों को उसके बाद 12 घंटे बिगोने के बाद आपको इनको कपड़े में डाल देना है जब ये भीग जाए अच्छे से मूंग दाल और देशी चने को कपड़े में ल 5-10 मिट रिलेक्स करके बोडी बनाने में 20% आपकी हेल्प करेगा है इसके अंदर जो कार्बोहेड़ेट पाया जाता है सबसे पहले आपकी बोडी को वो एनरजी देगा उसके बाद जो इसके अंदर ब्रपूर मातरा में प्रोटीन है वो आपकी बोडी की मसल्स को रिकवर करेगा फरक कूछ नहीं होता मेरे भाई जो शाकारी फूट होता है बस उसको खाने में और बनाने में थोड़ा थोड़ा सा टाइम लग जाता है बाक्यों कोई फरक नहीं होता धन्यवाद जैहिद जै भारत